हलो फ्रेंड स्वागते आक कमाई चैनल पर आज हम आपके लिए लेकिया हैं बहुत ही जड़ा चटपटा सा कुरकुरा सा कराया सा नास्ता जिसके सामने आप समोसा और कचोड़ी को भूल जाएंगे यह नास्ता जितना जड़ा क्रिस्पी है चटपटा उस जड़ा यह हल्द आपको नाक्पिकेसर मिल पाएं सबसे पहले और आप हमारी आसान देपाइदा अपसे पहले यहाँ पर देखीए मैंने क्या लिया है यहाँ पर मैने दौ ग्रीन चिली को इस तरह से मोटा मोटा कटकत के लिए हैं अगर आप बच्चों के लिए नास्ता ग्रीन चिली को हटा सकते हैं अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यदा चोटा है तो चलिए आगे काम फट आफट सुरू करते हैं और जैसे यह आईल गरम हो जाएगा हम इसमें हाफ टी स्कून डाल देंगे जीरा और जीरे को हम दस से पंदा सेकंड चटकने देंगे काला बिल्कुल भी नहीं करेंगे तो देखें दस से पंदा सेकंड में जीरा चटक गया है फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे अद्रक और लहसुन जिसमें मैंने चार से पांच कलिया लहसुन की और एक इंच के अद्रक को इस तरह से मोटा मोटा कटकर के डाला है आप चाहे तो इसको पेश्ट भी बना के डाल सकते हैं तो इस तरीके से डालेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा तो इसको भी हम दस से पंदा सेकंड भून लेंगे ताकि इसका कच्चा पर निकल जाए अगर आप अद्रक और लसुन नहीं खाते तो इसको हटा सकते हैं फिर इसके बाद हम अपनी दो ग्रीन चिली जो हमने कटकर के रखी ती वो डाल देंगे और इसको भी हम दस से पंदा सेकंड को कर लेंगे यह देखे कुक हो गई है फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइच की प्याज जिसको मैंने इस तरह से मोटा मोटा कट किया है तो प्याज को हलका सा मोटा मोटा कट करेंगे तो बहुत ही अच्छा लुक आएगा और प्याज को में बिलकुल भी काला नहीं क करना बस 10 से 15 सेकंड इसको भून लेंगे हलका सा पियाज कर निकल जाये बस इतना ही करना है इसको बहुत ज़्यदा पकाना नहीं है नहीं तो प्लर भी अच्छा नहीं आएगा और लुक भी अच्छा नहीं आएगा तो यहां पे देखें प्याज हमारी हल्की सी टांस्पैर् तो आप क्या डाल सकते हैं उसका भी हम सजेशन देंगे तो यहां पर देखिए मैंने पत्ता गोवी ली है जिसको मैंने इस तरह से लंबा-लंबा कट किया है अगर आपके पास पत्ता गोवी ना हो तो आप इसकी जगापे फूल गोवी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इ हम इसके अंदर क्या डालेंगे गाजर तो वैसे तो बच्चे वीजी टेवल खाते नहीं तो इस तरीके से हमको नावस्ते में खिला सकते हैं यहां पर मैंने एक मीडियम साइच की गाजर को ग्रेट करके लिया है आप चाहे तो चोटे-चोटे पीस करके भी ले सकते हैं तो यहां पर मैंने एक मीडियम साइच का सिम्ला मिर्च को इस तरह से मोटा-मोटा कटकर के लिया है और सिम्ला मिर्च को खोने में बहुत इकम टाइम लगता है इसलिए हम इसको फटा-फट 10-15 सेंड भूनेंगे इसको कुक नहीं होने देंगे तो हलका सा क्रिस्प होना चाहि यहां पर देखिए मैंने एक मीडियम साइच का टमाटर लिया है जो लाल था जिसके ना मैंने बीच निकाले है और नहीं मैंने इसका जूस निकाला है तो लाल टमाटर लेंगे तो बहुत यह अच्छा लुक आएगा और अब इसके बाद हम क्या करेंगे इसके अंदर याट करेंगे बच्चों का फेवरेट आलू, दो मीडियूम साइच के आलू को मैंने बॉइल करने के बाद ठंडा कर लिया था और ठंडा करने के बाद इस तरीके से ग्रेट कर लिया आप चाहें तो मैंस भी कर सकते हैं, वेट नहीं आलू हमारा 100 ग्राम था, अगर संख्या म उठ जाएंगे, तो बच्चों को आलू बहुत जड़ा पसंद होता है, तो इसलिए मैं इस रैस्पी में आलू डालनी हूँ, अगर आप आलू नहीं डालना चाहते हैं, तो आप इसको हटा भी सकते हैं, खाली विजिटेवल के साथ बना सकते हैं, या फिर आप इसमें पनी सेकंड भून लेना है, यह देखिए अच्छा से भून लिया है, फिर इसके बाद हम कुछ मसाले एड करेंगे, जो बेसिक मसाले हैं, तो फ्रेंड सबसे पहले हम इसमें डालेंगे टर्मरी पॉड़ा यानि हल्दी, हल्दी हमें जाल नहीं डालना है, सिर्फ चृथाई चम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, जो मेरा होममेड है, अगर आपको इसकी रेस्पी चाहिए, तो कमेंड बॉक्स में कमेंड करना, आपके साथ से करेंगे, और आप इसमें हम आधा नेमू करश डालेंगे, तो इससे बहुत ज़रा चटपटा बनेगा, तो मैंने इ इसमें लाश्ट में डालेंगे हरा धनिया, धेर सारा, जिससे बहुत अच्छा टेस्ट और लुक दोनों आएगा, तो यहाँ पर देखे हरा धनिया को अच्छे से वास करने के बाद फैन के नीचे रख दिया था, जब बिल्कुल ड्राय हो गया, तो मैंने इस तरीके से डा और आप इसमें ठंडा होने के रखेंगे और दूसरा काम करेंगे तब तक जब तक यह ठंडा होगा, तो फ्रेंड यहाँ पर देखिए एक पैन लिया है, पैन को विल्कुल अच्छे से गरम कर लेंगे, जब पैन गरम हो जाएगा, तब इसमें हम डालेंगे, क्या आई तो इसको डालने से लुक बहुत प्यारा आएगा, हाफ टीस्पून डाला है, फिर हाफ टीस्पून हम इसमें डालेंगे हरा धनिया, जिसमें विल्कुल भी पारी नहीं होना चाहिए, तो हरा धनिया को 10 से 15 सेंड मैंने अच्छे से वास करने के बाद पैन के नीचे रख द आदा है कि हमारा जो मसाले वाला आलू था उसके अंदर नमक है, हमें इसमें नमक eso कर दिए तो यहां पे मैंने 1Tी structural बाद आने का वेट करेंगे, जिए एक वाला जाएगा मने दाने का सकी आलेंगे- आप करने शो शृत्या colors कृक्षिष सेंड वी इसमें डालेंगे हृष ही आसानी से मिल जाता है यह अगर आके पास चावल काटा ना हो तो आप इसके जगा पर सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन चावल काटे से यह पूरे महीने खराब नहीं होती है और बहुत ही कुरकुरी बनती है तो यहां पर देखिए इस तरीके से हमें थोआ थोआ मिक्स करना है एक साथ डालेंगे तो गुटलिया भी पड़ जाएंगे और अच्छे से कुक नहीं होगा और गयास का फ्लेम बिल्कुल मीडियम रखना है और जो वड़तन लीजेगा थोड़ा सा फैला हुआ ताकि आपको चलाने में कोई दिक्कत ना हो और भारी लेना तो ज्यादा पानी नहीं डालना है सिर्फ एक छोटी ग्लास डालनी है या फिर आप एक छोटा कफ भी डाल सकते हैं तो यह देखिए अच्छे से मिक्स करते वे इस तरह से पका लेंगे और आभी मैं आपको बताऊंगी कि आप इसे कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका यह आठा कु देखा किजिए उससे आप ही का फायदा है तो देखिए इस तरीके से सारा पानी बिल्कुल अच्छे से सूख गया है अब मैं आपको बताऊंगी आपको इसको चेक कैसे करना है तो देखिए बिल्कुल अच्छे से इसमें इस तरीके से बाइंडिंग आ गए है अब हम पूले में विल्कुल भी क्रैक नहीं है विल्कुल अच्छ से स्मूध बनाए यानि यह हो गया है अब हम गयास के फ्लेम को बन कर देंगे और इसको हम 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे जो इसमें भाप होगी उसी से यह कुख हो जाएगा तो यहां पे इसको चाहे तो कवर कर सकते हैं नहीं तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं तो 10 मिनट के बाद हम इसे चेक करेंगे हलका सा नौर्मल हो जाएगा तब यह चूने लायक रचेगा तब हम इसका नास्ता बनाएंगे तो फ्रेंड देखिए 5 मिनट हो चुका है आटा हम इतना ठंडा हो गया कि हम इसे आराम से चूपा रहे हलका सा गुनगुना है बहुत जड़ा ठंडा मत करना नहीं तो आप इस रेस्पी को बना नहीं पाएंगे बहुत ज़्यदा विखरेगी क्योंकि यह चावल काटता है तो हलका सा गुनगुना होगा तब ही हम इसके साथ काम करेंगे इतना गुनगुना होना च चूपा है बहुत ज़्यादा गरम नहीं होना चाहिए और आप इसमें हम डालेंगे हाफ टीस्पून नीमू का रस जिससे बहुत इच्छा टेस्ट आएगा और अब हम क्या करेंगे इसको दूसरे बड़तर में टास्वर कर लेंगे और अपने हाथों पर थोड़ा सा ओयल लगाएंगे आप घियो बटर भी लगा सकते हैं तो धन्या का पता चला गए इसको हम साइड में कर देंगे और इस तरीके से हाथ लेलियो को ग्रीस कर लेंगे और आप इसको हम बस लेंगे तो आई लगाने से क्या होगा यह बिल्कुल भी चिए जित ख५्केगा नई और इसमें चिकनापन भी आ जाएगा तो देखिया इस तरीके से हमें दोनों हाथों से इसको बारी-बारी मसल मसल ना है वसको ममसल प yalak और यह देखिए यह मसल हैं तो बिल्कु की अच्छ से से चिकना हो रहा और कुनसे की पॉर्म में आ गया है तो हलका सा जब गुनगुना होगा तभी आपको ये काम करना है तो जो राय बता रहे हैं यानि जो टिप दे रहे हैं उसे जरूर फालो करना उससे आपका रिजल काफी अच्छा होगा ये देखिए बिल्कुर अच्छा से हो गया है अब इसको हम बनाना सुरू करेंगे तो चलिए हाथों को वास कर लेते फिर इसको फटा फट बनाना सुरू करते हैं यहां पर देखिए मैं इस तरीके से इसको लोंगी जैसे हम रोटी का लोई बनाते उस तरीके से हम इसको लोई बनाएंगे इस तरीके से हलका हलका सा प्रशर देते हुए और अब हम क्या करेंगे इसको चिकना कर लेंगे और यहां पर हम इस तरीके से ओयल लगा देंगे अच्छे से और इसके उपर रखके इस तरीके से फ्लैट करेंगे तो यह चावल काटा है तो इस तरीके से इसमें विख्राव पन होगा लेकिन इसको हम बहुत ही प्यारा सा सेफ देंगे इसकी क्षिंता मत करना अब हम क्या करेंगे बेलन पर भी थोड़ा सा ओई लगा लेंगे ताकि चिपके न और अब इसको हम बेलेंगे और हमें इसको हलका सा मोटा बेलना है बहुत जड़ा पतला नहीं बेलना है तो फ्रेंट देखिए इस तरीके से इसको मैंने बेल लिया है इसको मैंने बहुत जड़ा पतला नहीं रखा है इस तरीके से मोटा रखा है यह देख लीजे और आप हम क्या करेंगे इसको शेफ दे यह देखे कितना ज़रा सुन्दर सा हो गया है और नीचे आप जब लगाएंगे तो इन विल्कुल आसानी से छोड़ देगा यह देखे इसको इतना मोटा रखा यह बहुत ज़रा पतला मिले रखा और कितना प्यारा सा सेप आ गया तो चलिए एक और बे ले ते फिर इसको हम प्यारा सा डिजाइन देंगे तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने दोनों बना लिया है अब यहां पर जो हमारी स्टफिंग थी बिल्कु अच्छे थे ठंडी हो चुकी है चटपटी वाली अब इसका एक चमच हम इसके बीचो बीच में रखेंगे तो यहां पर आपको बंद करना है तो पानी वेगरा लगाने की कोई जरुवत नहीं है बिल्कु आराम से बंद हो जाता है और फिर इसको आप करीब ले आए और इस तरीके से प्रेसर देते वे घुमाते वे अच्छे से चिपका लीजिए यह देखिए कितने परफर्ट तरीके से बन गया है बस आपको खयाल वही रखना है जो मैंने आपको बताया था कि स्टफिंग को किनारों पर विल्कुल भी टच नहीं करना है बीच वीच में फील करना है अब इसके उपर हम डालेंगे एक सुन्दर सा डिजाइन जिसके लिए हम इस तरह से चमच ले लेंगे और इस तरीके से हम अब इस तरीके से आपको भी डालना है करी इससे दिखा रहें यह देखिए इस तरह से गुमाते वे इसको हम कट लगाएंगे बहुत इस सुन्दर सा डिजाइन बनेगा जो बच्चों को बहुत ही जदा अट्रैक करेगा खाने के लिए यह देखिए कितना ज़रा सुन्दर मैं इसे तरीक में ऍगया है और आप हम क्या करेंगे इसी तरीक से बागी बना लेंगे फिर आप से मिलते हैं तो देखिए तरीके से मैं इसको करना है और यहां पर इस तरीके से आपको चेक करना है हाथ तेली को ऊपर रखना है अगर आपको गर्माहट महसूस हो रही ही तो समझ जाए यह तेल गरम हो चुका है जब हमारा तेल बिलकुँ अच्छा से गरम हो जाएगा तो हम कैसे डालेंगे यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो यहां पर इस तरीके से डालना है अगर आपका पैंच छोटा है तो आप एक बार में स्विफ दो बनाना अगर बड़ा है तो आप तीन बना सकते है और डालत ही तुरंट इसको चलाने की गलती नहीं करना इसको आपको दो से तीन मिनट तक पकने देना है मीडियम फ्लेम पर और दो से तीन मिनट के बाद हम इसको टरंड करेंगे और गया इसको बहुत जल्दी कलर पकड़ लेगा और अंदर से कच्छा रहेगा अगर लोब रहेंगे गया है इसको ही तरीक का सहरा लीजे चोड़ से टॅच्छ बढ़ार पकाये तो यहां पर दीख लीजे कितिना प्यारा सा ट लक्ट लेजिए बिलकूल अच्छ से व बनगे तो ही निचैन अगली ने ot बहुत ही सुन्दर सा लुक आएगा और अब इसको हम निकाल लेंगे यहां पर ख्याल यह रखना है कि इसे हमें मीडियम फ्लेम पर बनाना है हाई फ्लेम पर नहीं बनाना है और यह देखिए अब हमारा जो बाकी बचा हुआ था उसको भी हम बना लेते फिर आफसे को फाइन भी बिल्कुल भी अइलि नहीं है इस तरीके से देखिए हतेलीों पर मल लें तो बिलकुल भी हतेलीं में आईल नहीं आ रहा है बИलकुल भी बनता अंदर से क्रिस्पी े और इस Ikkyै कितने बरावर से फिले और इस लेने सब्साफ किया है यह homemade ketchup के साथ अगर आपको इसकी recipe चाहिए टमाटो केचप की तो आप comment box में comment करना आपके साथ share करेंगे आप इसे momos, chutney के साथ, चाय के साथ या फिर इस तरह से ketchup के साथ दी enjoy कर सकते तो friend कैसी लगी आपको हमारी मज़िदाव सी recipe comment box में जरूर बताना recipe में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को like कर देना, share कर देना अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार आएं तो हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और आप इस recipe को लंबे समय तक store कर सकते हैं अगर आपने मेरी tip and trick को follow करके इस recipe को बनाया तो तो चलिए मुसरत वेट नहीं हो रहा है, मैं जा रही हूँ जाए करने, आप इसे बनाये, बच्चों के टिफिन वाक्स में देंगे तो बच्चे पूरा टिफिन वाक्स में निक्सर करके आएंगे और पती को लिंच वाक्स में दे सकते हैं तो फ्रेंड अगर आपने हमाई चैनल पर मिंबर्सिप नहीं लिए तो प्लीस जरूर लेना, बहुत इससे आपको फाइदा मिलेगा मिलते हैं बहुत जल्दी नई recipe के साथ अपना ख्याल लेखे, love you all, bye and take care जर आपना ख्याल लेखे, love you all, bye and take care